नमस्कार साथियों, तो आज है टेंथ अगस्त 2024। बात करेंगे इस वीडियो पे रेलवे सेक्टर की दिग्गज कंपनी IRFC की शेयर्स के बारे में, जिसके ऊपर लगातार मेरा खरीदारी करने का राय था। इवन आज भी मेरा राय एकदम सेम है। तो दोस्तों आज से ठीक एक महीने पहले की बात है जब शेयर हमने देखा था अपना ऑल टाइम हाई को टच किया था लगभग दो सौ उनतीस रुपए की लेवल पे। उसके बाद क्या, उसके बाद शेयर में कंटिन्यूअसली गिरावट, शेयर आज की डेट पे गिरते गिरते मोर देन 20% क्रैश हो चुका है और इन्वेस्टर्स के अंदर भी काफ़ी घबराहट हमें देखने को मिला कि भाई साहब क्या होगा, क्या शेयर और गिर जाएगा, हम आगे क्या करें, क्या सेल करके निकल जाए। और मैं हर बार की तरह इस बार भी आपको बोलता गया कि भाई पेशेंस रखिए, पेशेंस रखिए, कंपनी अच्छी है, थोड़ा आप टफ सिचुएशन पे कंपनी को टाइम देंगे तो जब शेयर में तेजी होगा ऑटोमेटिकली आपको बेनिफिट मिल जाएगा। अब ऐसा मैं आपको क्यों बोलता हूं, आगे आपको अच्छे समझ आ जाएगा। तो आइए थोड़ा सा चर्चा करेंगे IRFC के बारे में। बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट आया, उसके साथ साथ आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है शेयर के अंदर, सब कुछ हम डिटेल में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला अपडेट आप देख लीजिए, जैसे कि बहुत सारे रेलवे सेक्टर की रिजल्ट आउट हो चुका है, बट हाँ इस बार रेलवे सेक्टर की रिजल्ट कुछ खास नहीं हुआ, ठीक है। तो IRFC का भी दोस्तों बहुत जल्द रे-, अ, यहाँ पे रिजल्ट आउट होगा। आज तो फिलहाल 10 तारीख हो गया, मतलब एक दिन छोड़ के सोमवार दोस्तों 12 अगस्त 2024 को IRFC की रिजल्ट आउट होगा। और आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब करके रख दीजिए फटाफट, because 12 अगस्त एक नहीं बल्कि दो कारण है। पहला कारण रिजल्ट, तो जैसे ही देखिए अपडेट आएगा मैं आपको तुरंत शेयर कर दूंगा इसी चैनल के ऊपर वीडियो के थ्रू, ठीक है। एकदम इंडिविजुअल वीडियो आएगा, वेट करना, ठीक है। तो 12 अगस्त आपको मिल जाएगा इस चैनल के ऊपर रिजल्ट। अच्छा, यह तो चलो रिजल्ट का सिलसिला हो गया। आशा रखता हूँ कि इस बार रिजल्ट उतना निराशाजनक नहीं होगा जितना कि बाकी रेलवे कंपनी के अंदर हो रहा है। अच्छा, दूसरा न्यूज़ दोस्तों ये भी है कि कंपनी दोस्तों डिविडेंड की रिकॉर्डेड अनाउंसमेंट कर दिया। आइए सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कंपनी ने जो यहाँ पे फाइनल डिविडेंड दिया था 70 पैसे। अब देखिए 70 पैसे डिविडेंड देख के ज़्यादा ऐसे मत बोला कि हम्म, 70 पैसे की डिविडेंड ये कितना, भाई ये शेयर की प्राइस तो आप देखिए, शेयर की प्राइस देखिए दो सौ रुपये में चलने वाला शेयर अगर आपको 70 पैसे की डिविडेंड दे, मतलब बहुत अच्छी बात है, ठीक है। और इतना अच्छा रिटर्न भी दे रहा है, तो मतलब ये बेसिकली एक एडवांटेज है। तो ये डिविडेंड की जो एक्स डेट कंपनी यहाँ पे घोषित किया 22 अगस्त 2024, मतलब 22 अगस्त 2024। अब मेरे बात को ध्यान से सुनिए, आपके हाथ में क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं है, आप 21 अगस्त या तो उसके पहले अगर IRFC की शेयर परचेस किया तभी जाके आप एलिजिबल शेयर होल्डर बन जाएंगे ये 70 पैसे डिविडेंड पाने के लिए। क्लियर हो चुका है। 21 अगस्त या तो उसके पहले आप चाहे तो नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक भी परचेस कर सकते हो, या उसके बाद का जो ट्रेडिंग वीक है जब तक 21 अगस्त तक आप खरीदारी किया, आराम से दोस्तों आप एलिजिबल बन जाएंगे ये, अ, जो 70 पैसे डिविडेंड पाने के लिए। और अगर आपके पास ऑलरेडी शेयर है आपके पोर्टफोलियो के अंदर और आपने ये जो रिकॉर्ड डेट है मतलब एक्स डेट जो है तब तक होल्ड करके रखा तो भी आप एलिजिबल बन जाएंगे, ठीक है।
ओके, तो दोस्तों डिविडेंड का सिलसिला और रिजल्ट का सिलसिला हो गया। अब उसके बाद का क्या, उसके बाद ये है कि देखिए फ्राइडे के दिन मतलब यस्टरडे बाजार क्लोज हो जाने के बाद काफ़ी लेट नाइट को सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से रेलवेज के अंदर कोई छोटा मोटा नहीं, सीधा सीधा पच्चीस हजार करोड़ का दोस्तों प्रोजेक्ट का अनाउंसमेंट किया, जो कि I think कि आज, अ, शाम के एक वीडियो में मैं कंप्लीटली कवर कर चुका हूँ, ठीक है। तो इस प्रोजेक्ट में हमने देखा कि बहुत सारे जगह पे, अ, न्यू ट्रैक ऐड होगा, बहुत सारे चीज़ मॉडर्नाइजेशन होगा, अपग्रेडेशन होगा, तो जिसके चलते बहुत सारे कंपनी को फ़ायदा मिलेगा। अब बहुत सारे एनालिस्ट के अकॉर्डिंग ना IRFC को सबसे ज़्यादा यहाँ पे बेनिफिट मिलेगा। मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ, यहाँ, यहाँ पे आप देख सकते हो, ये मतलब इस जो प्रोजेक्ट है घोषित किया कल रात को, उसके ऊपर बेस करके कुछ एनालिस्ट ने इसके ऊपर रिएक्ट किया, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो IRFC, RVNL, IRCTC, is it's wise to buy railway stock after GOI, मतलब जो, अ, गवर्नमेंट हमने देखा था NOD to eight new project. तो यहाँ पे देखिए मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ कि क्या मेंशन किया है। बेसिकली IRFC को ही सबसे ज़्यादा टारगेट किया है क्योंकि इसको ही सबसे बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि ये बेसिकली काम क्या करता है, फाइनेंसिंग का काम। चाहे कॉन्ट्रैक्ट किसी भी कंपनी को मिले, फाइनेंसिंग कौन करेगा, फंडिंग कौन करेगा, वो IRFC करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, अ, इस प्रोजेक्ट के बारे में थोड़ा सा डिटेलिंग में मेंशन किया, ये देखिए। तो आप चाहे तो, अ, ऑलरेडी जिनको मालूम है तो चलो बहुत शानदार बात है, मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ इस टॉपिक को, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक एनालिस्ट ने कहा due to the policy, uh, paralysis PSU stock including railways PSUs receive beating after the below estimate quarter one result. Now state owned companies are expected to operate full swing, मतलब बाउंस बैक होने का चांस है। And this new railway project announcement is glaring example of this. After this eight new railway project are announced, IRFC is expected to emerge. मैं आपको थोड़ा एक बार हाईलाइट करके देना चाहता हूँ, बहुत लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो जाए। ये वाला पैरा को आप देखिए, IRFC is expected to, uh, emerge as the major beneficiary. सबसे ज्यादा बेनिफिट किसको मिलेगा? IRFC को मिलेगा। क्यों मिलेगा? फंड, फाइनेंसिंग कौन करेगा? आप लॉजिकली सोच के देखिए ना, कोई भी कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट मिले, चाहे आरवीएनएल को मिले, इरकॉन को मिले, टीटागढ़ को मिले, रेलटेल को मिले, बाहर में जाए, बट फाइनेंसिंग कौन करेगा? IRFC करेगा, लॉजिकली है ना। तो वही बात है जिस वजह से IRFC को इस बार बहुत बेनिफिट मिल सकता है। बट हाँ, एट द सेम टाइम ये बात भी सही है कि, कि क्योंकि देखिए बारह तारीख दो बड़े इंपॉर्टेंट, एक कंपनी के रिजल्ट जो कि खराब होने का चांस है, मैं आपको डायरेक्टली बोल रहा हूँ क्योंकि खराब हो सकता है, पहले से आप उम्मीद रखिए कि खराब होगा, because इस बार हमने क्या देखा, आरवीएनएल का खराब हुआ, इरकॉन का भी ऐसा बहुत अच्छा नहीं हुआ, टीटागढ़ को आप देख लीजिए, आप राइट्स को देख, राइट्स तो एकदम वाहियात हुआ आरवी, आरवीएनएल की तरह, तो रेलटेल को भी आप देख लीजिए, ठीक है। तो चांस है एट्टी परसेंट खराब होने का, अगर अच्छा हो गया ना, वो मैं बोलूँगा एडवांटेज है, वो एडवांटेज है। अगर अच्छा हो गया सपोज बाई लक, वो दोस्तों एडवांटेज है, ठीक है, तो उसको पकड़ मत लेना, इस बार खराब होने का बहुत चांस है। और ऊपर से ये न्यूज़ के कारण शेयर में तेजी भी हो सकता है, तो कुछ भी हो सकता है मंडे, तो जिसके कारण मंडे दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। अच्छा, उसके साथ साथ मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ, ये देखिए मैं आपके सामने ओपन किया भारत की जो मैप है, इसमें एक्चुअली जो रेलवेज की नेटवर्क है, कौन सा मैप मैं ओपन करूँ, सारी अच्छी है, चलो इसको ओपन करता हूँ। ये मैं आपको, मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो भारत के अंदर जो रेलवेज की नेटवर्क है ना, अब देखिए इसको आप थोड़ा सा लॉजिकली समझिए, कोई भी देश की ना दो टाइप की ग्रोथ होता है, दो टाइप की, एक हो जाता है आपका एक्सटर्नल ग्रोथ, एक होता है आपका इंटरनल ग्रोथ। इंटरनल ग्रोथ में आपका एजुकेशन हो गया, टेक्नोलॉजी हो गया, उसमें ग्रोथ हो गया, ठीक है। एक्सटर्नल ग्रोथ में आपका इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया। अब अगर आप देखेंगे ना कोई भी देश की जो डोमेस्टिक ट्रांसपोर्टेशन का माध्यम है वो दोस्तों दो ही होता है मेनली, एक हाईवे, दूसरा रेलवेज। और ये दोनों के ऊपर बम्पर इन्वेस्टमेंट हो रहा है, बम्पर निवेश हो रहा है। जैसे न जैसे दोस्तों यहाँ पे इन्वेस्टमेंट होगा वैसे वैसे जो ट्रांसपोर्टेशन है वो और ज़्यादा स्मूथ बनेगा। जैसे कि आज आपने कोई सड़क पे कार लेके निकला, आपने देखा हो ह्यूज जैम, ऐसा तो चलता रहता है मुंबई, बेंगलोर, कोलकाता, दिल्ली जैसे बड़े शहर में, तो मतलब जब जैम लगता है हज़ारों, मतलब एकदम बम्पर, ठीक है। तो उसमें जितना इतना हाईवेज ऐड होगा, रेलवेज का एक्स्ट्रा नेटवर्क बढ़ेगा, तो उसमें क्या होगा, वो जो जैम है वो कम होगा, जो ट्रांसपोर्टेशन है वो और ज़्यादा स्मूथ बन जाएगा। तो क्लियर हो चुका है। तो जिसके कारण ये जो एक्सटर्नल जो ग्रोथ है उसके चलते रेलवेज के अंदर इन्वेस्टमेंट डेफिनेटली करना पड़ेगा सरकार को, और वैसा हो रहा हो भी रहा है। जैसे कि आपने देखा होगा फाइनेंशियल 24 पे या 25 में जो कैपेक्स एलोकेशन है काफ़ी इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो I think आप लोगों को अच्छे से समझ आ चुका है कि मैं यहाँ पे क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। बात की देखिए जो भी अपडेट होगा मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, ठीक है। अच्छा, बात करेंगे थोड़ा सा टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से कि शेयर में आपको क्या करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, कि आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है। तो चलिए मैं आपको सीधा टेक्निकल पैटर्न पे लेके चलता हूँ। तो दोस्तों अभी आपके सामने मैं ओपन कर लिया IRFC की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। शुरुआत करेंगे एनालिसिस पर, उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। एक और छोटा सा दोस्तों आपको मैं बात बोलना चाहूँगा कि देखिए नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक पे कौन कौन सी शेयर का आपको परचेज करना चाहिए, तो इसके ऊपर ना मैं आज रात एक वीडियो रिकॉर्ड करके कल सुबह, ध्यान से सुनना, कल सुबह टेन थर्टी ए एम पे प्रीमियर में छोड़ दूंगा और वो वीडियो देखना मत भूलना। वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। ओके, तो देखिए IRFC में तेज़ी तो हुआ था आपकी जून जुलाई तक, जुलाई के फर्स्ट वीक तक हमें तेज़ी देखने को मिला था। शेयर अपना ऑल टाइम हाई टच किया था दो सौ उनतीस रुपये के लेवल, तकरीबन अगर आप नॉर्मली कैलकुलेट करके देखेंगे more than twenty percent discounted rate में आज भी आपको शेयर अवेलेबल मिल रहा है, ठीक है। तो चलिए पॉइंट बाय पॉइंट हम डिस्कस करते हैं। पहले सपोर्ट लेवल, रेजिस्टेंस लेवल कहाँ पे है, तो इमीडिएट देखिए जो रेजिस्टेंस हमें देखने को मिला शेयर के अंदर, यहाँ पे आप देख सकते हो इंडिकेटर्स है, जो कि अक्सर मैं आपको बोलता हूँ इंडिकेटर्स का जो यूजेस है ना वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये हो गया आपका ब्लू कलर का लाइन, यहाँ ये हो गया आपका ट्वेंटी डेज की E M A. E M A मतलब क्या, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, ठीक। उसके नीचे रेड कलर का लाइन आपको दिख रहा है, ये हो गया आपका पचास दिन की ई एम ए, ठीक है। उसके नीचे एकदम हल्की सी आपको सौ दिन की ई एम ए दिख रहा है, येलो कलर की लाइन, ये अलग अलग इंडिकेटर्स है। तो रिसेंटली हमने देखा शेयर जब थोड़ा सा नीचे गिरावट हुआ था खास करके 185, 180 के लेवल नीचे ब्रेक करके नीचे पहुंचा, तब तब हमने देखा ये जो 50 डेज की है, ध्यान से देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस मिल रहा है, तो जिसका नंबर इमीडिएटली निकल के आ रहा है ऑलमोस्ट 185 के आसपास। उसके ठीक ऊपर आप पहुंच जाइए, यहाँ पे आपको 20 डेज की एमए दिख जाएगा, यहाँ पे भी एक अच्छा रेजिस्टेंस मिल सकता है, तो हो गया आपका 190। तो चीज़ों को ना आप जब डेटा के ऊपर बेस करके लॉजिकली समझेंगे ना, आपके लिए मार्केट भी एकदम पानी की तरह आसान हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, इसको आप थोड़ा सा और गौर से देखेंगे और थोड़ा आप क्लोजिंग में देखेंगे तो यहाँ पे आप देख पाएंगे जब चल रहा था आपके जून का महीने, जून के महीने पे हमने देखा था शेयर काफ़ी हद तक नीचे था, उसके बाद जुलाई के महीने पे शेयर में तेज़ी हुआ है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जून के महीने पे शेयर जो है 180 के आसपास, ऑलमोस्ट यहाँ पे 180 के आसपास शेयर बार बार सपोर्ट मिला था। तो नेक्स्ट डे के लिए मैं कहूँगा 180 एक बहुत अच्छा सपोर्ट है। इन केस अगर ये लेवल ड्रॉप हो गया ब्रेक करके तो उस केस में नीचे 170 तक पहुंच सकता है, जिसका चांस मुझे काफ़ी कम लग रहा है इमीडिएटली, क्योंकि बहुत सारे अच्छे अपडेट भी आया, तो I think share यहाँ पे रुक जाएगा, ठीक है। अब जो सवाल उठता है कि एंट्री पॉइंट क्या हो सकता है, एंट्री पॉइंट मतलब ईपी, तो मैं आपको एंट्री पॉइंट ही बताता हूँ। ईपी, तो ईपी देखिए यहाँ पे क्योंकि शेयर इतना नीचे है, ऊपर से आर एस इंडेक्स भी देखिए ऑलमोस्ट वीक जोन के आसपास चल रहा है, तो मेरे हिसाब से जो भी प्राइस मिले आपको 180 190 के बीच में डेफिनेटली आप जा सकते हो, गो फॉर it. But एक चीज़ मैं आपको इसके पहले भी कहा था, एक पहले दिन से आज भी कहूँगा, हर बार मत करना, don't be at like the Maggi investors कि 2 महीने 5 महीने में बहुत कुछ चाहिए, डब पैसा दुगना चाहिए, ऐसे भाई मार्केट आपके लिए नहीं है। अगर आप इस कंपनी को 3 से 5 साल दे सकते हो तभी जाइए, ये मैं आपको कहूँगा, बस ये एक कंडीशन है, ठीक है। बाकी देखिए रणनीति, जिनके पास भी शेयर है, क्योंकि बहुत सारे हमने देखा था निवेशक जो 200 की लेवल पे बाई किया था, किसी ने 220 पे बाई किया था, बहुत सारे इन्वेस्टर्स ने 210 पे बाई किया था, ऑलमोस्ट 190 के आसपास भी शेयर है। तो होल्ड कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा पेशेंस रखिए, शेयर अभी थोड़ा डाउन है, डेफिनेटली ऊपर जाएगा, क्योंकि जहाँ पे डिमांड है वहाँ पे ग्रोथ होगा ही, ठीक है। बाकी दोस्तों अगर आपका कोई डाउट्स है इससे रिलेटेड कमेंट करके पूछिए। तो फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।